एवरीवन, welcome back. तो आज की वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर 4 सॉल्व करने जा रहे हैं। इससे पहले वाले वीडियोस में हमने इसके प्रीवियस जो क्वेश्चंस थे वो भी सॉल्व कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं वीडियोस तो you can check that out in my channel, आप जाके देख सकते हैं। ऑल्सो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चलिए जल्दी से हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले तो हम अपना क्वेश्चन रीड कर लेते हैं कि हमारा क्वेश्चन आखिर कहता क्या है। The altitude of a right at right triangle is 7 centimeter less than its base. If hypotenuse is 13 centimeter, find the other two sides. अब क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन है तो हमें बिल्कुल पता है कि इसमें क्या बनेगी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, मतलब कि x की पावर 2 वाली इक्वेशन बनेगी। तो हमें क्या दिया हुआ है भैया, एक राइट ट्रायंगल दिया हुआ है, ठीक है। हम बना लेते हैं एक राइट ट्रायंगल, ठीक। ये हमें राइट ट्रायंगल दिया हुआ है। अब हमें पता होता है कि भैया ये क्या होती है, ये इसकी हाइपोटेनियस होती है, ये होता है परपेंडिकुलर और ये होता है बेस, ठीक। तो अब हमें दिया हुआ है कि एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड का मतलब होता है उसकी हाइट। तो भैया इसमें हाइट क्या होगी, हाइट तो यही होगी ना, ये परपेंडिकुलर ही इसकी हाइट होगी, राइट, यही तो है इसकी हाइट। और वो उसकी जो हाइट है ना वो बेस से 7 सेंटीमीटर कम है। बेस क्या है हमारा, ये ये हमारा बेस है। अब इससे जो है 7 सेंटीमीटर कम इसकी हाइट है। तो अगर हम बेस को मान ले x, x centimetre का हमारा बेस है समझ लीजिए, तो इसकी, इसकी जो हाइट होगी, इसका जो लेंथ होगा वो क्या होगा, x माइनस सेवन नहीं होगा क्या? ये हमने x centimetre मान लिया, हमें दिया है कि 7 सेंटीमीटर कम है तो x में से 7 सेंटीमीटर कम कर दो तो ये आ गया, राइट। और हमें हाइपोटेनियस दिया हुआ है कितना, 13 सेंटीमीटर, ये है हमारा हाइपोटेनियस, ये हमें कितना दिया हुआ है, 13 सेंटीमीटर, ठीक है। अब हमने जो है ना बचपन में एक थ्योरम पढ़ी थी जिसका नाम क्या था, पाइथागोरस थ्योरम, जो हम जिंदगी में कभी नहीं भूलेंगे। वो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है कि जब हम लोग, उसे हम लोग क्या कहते हैं, पीजीटी, राइट। तो पीजीटी हमें ये कहती है कि जब हम लोग हाइपोटेनियस का स्क्वायर करते हैं ना, तब हमें क्या मिलता है, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ये है हमारी पाइथागोरस थ्योरम। अब इसमें हमें क्या दिया हुआ है भैया, हाइपोटेनियस दिया हुआ है, तो हम लोग क्या कर लेते हैं, वैल्यू पुट कर लेते हैं। हाइपोटेनियस की जगह क्या रख देंगे, 13 का स्क्वायर, राइट। परपेंडिकुलर को हमने क्या माना है, x minus seven, ये आप लोग लिख लीजिएगा, let base is equal to x centimetre, then perpendicular will be x minus seven centimetre, right. तो x माइनस सेवन का स्क्वायर प्लस बेस को क्या माना है x, तो ये क्या हो जाएगा x का स्क्वायर। ठीक है, अब हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो 13 का स्क्वायर कितना होता है 169, राइट। x minus seven, तो a minus B का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगा दें, क्या होता है x square a square plus b square, seven का स्क्वायर क्या होगा 49 माइनस टू ए बी, तो टू इंटू सेवन हो जाएगा 14 और x, तो 14x। ठीक, अब प्लस एक्स स्क्वायर तो एज it is आ जाएगा, राइट। अब x square plus x square कितना हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, और 49 को हम इधर भेज दें, चलिए 169 minus 49 is equal to two x square minus fourteen x. अब 169 में से 49 गया तो कितना आंसर आया भैया, 9 में से 9 गया 0, 6 में से 4 गया 2 और 1 as it is. 120 is equal to two x square minus fourteen x. अब 120 को हम लोग इधर भेज देते हैं, तो ये आंसर आ गया हमारा two x square minus fourteen x minus one twenty is equal to zero. अब ये 120 को हमने इधर भेज दिया। अब बताइए क्या आ गई है हमारे पास, क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई, और इसको तो सॉल्व करना हमें आता ही है। तो हमें एक चीज दिख रही है इसमें कि भैया सब में जो है ना टू टू आ रहा है, तो हम एक काम करते हैं इस पूरी इक्वेशन को 2 से डिवाइड कर देते हैं। जब हम इस इक्वेशन को 2 से डिवाइड करेंगे, डिवाइड बाय 2, तो क्या आंसर आएगा, 2 डिवाइडेड बाय 2 हो जाएगा 1, तो अकेला एक्स स्क्वायर बचेगा। 14 डिवाइडेड बाय 2 कितना होगा, 7 माइनस सेवन एक्स बचेगा। 120 डिवाइडेड बाय 2 कितना होगा, 60 minus 60 is equal to 0। तो ये आ गया। अब इसमें और कुछ डिवाइड कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो ये हमारी एक इक्वेशन आ गई है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो दो मेथड होते हैं सॉल्व करने के, एक तो होता है फॉर्मूला मेथड जो कि मैंने आपको बता चुका है, minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, और एक होता है हमारा फैक्टराइजेशन मेथड, मतलब कि स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म। तो आपको जो इजी लग रहा है आप उससे कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी तो मुझे लगता है कि फैक्टराइजेशन मेथड ज़्यादा इजी है, तो हम लोग फैक्टराइजेशन मेथड से करेंगे। तो हम इसे रब कर देते हैं गाइस।
तो हमारी इक्वेशन है x square minus seven x minus sixty. अब आप बताइए कि कौन से ऐसे दो नंबर्स हैं जिन्हें माइनस करने पर हमारा आंसर सेवन आए और मल्टीप्लाई करने पर हमारा आंसर माइनस सिक्सटी आए। तो अब आप बताइए, सिक्सटी के हमें पहले फैक्टर्स लिखने होंगे, लेकिन हमें एक चीज़ ध्यान में आ रही है कि ट्वेल्व इंटू फाइव क्या होता है, सिक्सटी होता है, राइट। वैसे तो आप फैक्टर्स लिख के भी कर सकते हैं कि two into thirty is equal to sixty and then four into something something is equal to sixty, तो ये तो बहुत लंबी प्रोसेस हो जाएगी। अभी आपके अगर मन में आ रहा है कि twelve into five is equal to sixty होता है, तो हमें पता है ट्वेल्व माइनस फाइव सेवन होता है, तो हमें मिल गए वो दो नंबर ट्वेल्व और फाइव। तो अब हम क्या कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर, ये हमारी इक्वेशन है minus seven x minus sixty is equal to zero. ये is equal to zero लगाना बहुत ज़रूरी है, इसमें बोर्ड्स में नंबर कटते हैं, ठीक है, अगर ये ना लगाओ तो। तो सिक्सटी, अब हम बीच के टर्म को तोड़, तोड़ते हैं ट्वेल्व माइनस फाइव में, twelve minus five x minus sixty is equal to zero. जब आप ऐसे ब्रैकेट बना के तोड़ेंगे ना, तब आपकी साइन की गलती बिल्कुल नहीं होगी। आपने देखा सिक्सटी के आगे क्या है, माइनस लगा है, तो ब्रैकेट में भी माइनस आना चाहिए जो दो नंबर आप चूज करें। बाद में अगर अपन ब्रैकेट खोलते हैं तो देखिए आप, ये अपन ने ब्रैकेट खोला, माइनस अंदर मल्टीप्लाई हुआ तो ये हो गया माइनस ट्वेल्व एक्स, फिर minus minus plus five x. बाद में भले ही साइन चेंज हो जाए, लेकिन जब हम ब्रैकेट में लिखते हैं तब साइन वही आना चाहिए जो कांस्टेंट टर्म के आगे है। सिक्सटी के आगे माइनस है तो इसमें भी माइनस आया। जब आप ऐसा करते हैं तो ब्रैकेट खोलने के बाद आपकी साइन की मिस्टेक नहीं होती। तो अब हम लोग पेयरिंग कर लेते हैं। इसमें क्या कॉमन आएगा, एक्स, अंदर क्या बचेगा, एक्स माइनस ट्वेल्व। इसमें क्या कॉमन आएगा, फाइव, अंदर क्या बचेगा, एक्स माइनस ट्वेल्व। तो x minus twelve, x minus twelve ये कॉमन ले लेते हैं, बाकी जो बचा वो एक ब्रैकेट में। तो x या तो क्या हो जाएगा अपना ट्वेल्व, या फिर x क्या हो जाएगा माइनस फाइव। अब आप बताइए कौन सा वाला x हम लोग चूज करें, माइनस वाला या प्लस वाला? कभी आपने सुना है अपने मम्मी पापा को बोलते हुए कि भैया इसकी हाइट जो है ना माइनस ट्वेंटी फीट है, ऐसा सुना है? हाइट कभी माइनस में मेजर होती है? कभी लेंथ माइनस में मेजर होती है? ये कपड़ा माइनस वन मीटर का है, ऐसा कभी सुना है? नहीं ना। तो लेंथ जो होती है वो हमेशा पॉजिटिव ही तो होती है। तो इसमें हम लोग प्लस वाला लेंगे ना, माइनस वाला नहीं लेंगे। क्यों? क्योंकि नेगेटिव लेंथ नहीं होती। ये है हमारा x की वैल्यू ट्वेल्व, तो यानी कि बेस जो था हमारा वो क्या आ गया, ट्वेल्व सेंटीमीटर आ गया। अब जो हमारा परपेंडिकुलर था, हमने एल्टीट्यूड जो था वो क्या माना था, x minus seven, तो परपेंडिकुलर क्या था, x minus seven is equal to twelve में से सेवन गए तो कितने बचे, फाइव।
तो परपेंडिकुलर आ गया हमारा फाइव सेंटीमीटर और बेस आ गया हमारा ट्वेल्व सेंटीमीटर। अब आपको चेक करना है, आपके पास एग्जाम में टाइम बच गया, अब आपको चेक करना है कि आपका आंसर सही आया है या नहीं आया। तो आप क्या करेंगे, आप क्या करिए, ये जो पाइथागोरस थ्योरम हमने लगाया ना, इसमें हमें P की भी वैल्यू मिल गई, B की भी मिल गई, H की भी मिल गई। आप सबकी वैल्यू पुट कर दीजिए और सबको पुट करने पे हमारा जो लेफ्ट हैंड साइड है वो आर एच एस के इक्वल आना चाहिए। अब आप बताइए, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ट्वेल्व का square one forty four, one forty four plus twenty five कितना हो गया वन सिक्सटी नाइन, और यहाँ पे भी क्या आ रहा था हमारा वन सिक्सटी नाइन, तो मतलब कि हमने आंसर जो है वो सही निकाला है। तो आपके पास ऐसे एक्स्ट्रा टाइम बच रहा हो एग्जाम में तो आप इसे चेक कर सकते हैं, ठीक है। बहुत अच्छा होता है, बहुत सारी गलतियां होते होते रुक जाती हैं, ठीक है। चलिए जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक अगर आपको पसंद आया हो तो, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। ऑल्सो दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए अगर आप उनका भी भला चाहते हैं तो। ऑल्सो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आप और आगे, आगे आने वाले वीडियोस ना मिस करें। चलिए मैं मिलती हूँ आपसे बहुत जल्द मेरे अगले वीडियो में, तब तक ले take a very well care of yourself and your family and bye bye.